बॉलीवुड को ना जाने किसकी नज़र लग गई है। बड़े से बड़े स्टार्स की फ़िल्में इन दिनों box office पर बुरे तरीके से फ्लॉप हो रही है। ऊपर से बॉयकॉट ट्रेंड ने बॉलीवुड की कमर ही तोड़ दी है। ऐसे में बॉलीवुड स्टार्स इन दिनों अपनी फ़िल्मों को रिलीज़ करते हुए काफ़ी डरे सहमे से रहते हैं। जहाँ बड़े से बड़े एक्टर की फ़िल्म से ही उम्मीद लगाई जाती है कि ये फ़िल्म box office पर कुछ कमाल करेगी, लेकिन वो फ़िल्म box office पर बुरे तरीके से फ्लॉप हो जाती है। ऐसे में शुक्रवार के दिन रिलीज़ हुई बॉलीवुड स्टार ऋतिक रोशन और सैफ अली खान की फ़िल्म vikram vedha का भी यही हाल हुआ है। आपको बता दें कि सैफ अली खान और Hrithik Roshan starrer film Vikram Vedha south की vikram vedha की एक रीमेक है। लेकिन जब से इसका ट्रेलर रिलीज़ हुआ है, तब से मार्केट में इसको लेकर काफ़ी ज़्यादा बज बना हुआ है। और कहा जा रहा था कि ऑडियंस इस फ़िल्म को देखने के लिए काफ़ी उतावली हो रही है। ऐसे में ये अनुमान लगाया जा रहा था कि ये फ़िल्म रिलीज़ होते ही box office पर ताबड़तोड़ कमाई करेगी। आपको बता दें कि vikram vedha के साथ ऋतिक रोशन ने लंबे समय के बाद बड़े पर्दे पर वापसी की है। वहीं फ़िल्म के रिलीज़ होने के बाद इसे फ़िल्म क्रिटिक्स और ऑडियंस से काफ़ी अच्छे रिव्यूज़ मिले हैं। पहले ही दिन इतना अच्छा रिव्यू मिलने के बाद भी Vikram Vedha opening box office पर कुछ कमाल नहीं कर पाई है। इसकी पहले दिन की box office कमाई ने मेकर्स को थोड़ा निराश ज़रूर किया है। ये फ़िल्म आमिर खान की लाल सिंह चड्ढा को भी पहले दिन की कमाई के मामले में पीछे नहीं छोड़ पाई है। एक मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक ऋतिक रोशन और सैफ अली खान स्टारर फ़िल्म vikram vedha ने पहले दिन box office पर करीब 11 करोड़ 25 लाख का बिज़नेस किया है, जो कि आमिर खान की लाल सिंह चड्ढा के ओपनिंग box office कलेक्शन से कम है, क्योंकि आमिर खान की लाल सिंह चड्ढा ने पहले ही दिन box office पर तेरह करोड़ का बिज़नेस किया था। vikram vedha के मेकर्स के लिए ये काफ़ी हताशा भरा रहेगा, क्योंकि उनको उम्मीद थी कि ये फ़िल्म पहले ही दिन box office पर करीब बीस करोड़ रुपए की कमाई करेगी। देखा जाए तो मेकर्स को इसकी चिंता होना जायज़ भी है, क्योंकि इन दिनों एक ऐसा ट्रेंड चल रहा है कि जो फ़िल्म पहले ही हफ़्ते में पिट जाती है, वो फ़िल्म वापस box office पर दोबारा खड़ी नहीं हो पाती है। ऐसे में ऋतिक रोशन और vikram vedha के मेकर्स चाहेंगे कि फ़िल्म जल्द से जल्द अच्छी कमाई करे। वहीं कुछ मीडिया रिपोर्ट्स में यह कहा जा रहा है कि vikram vedha का box office कलेक्शन अगले हफ़्ते बढ़ सकता है, क्योंकि नवरात्रि और दशहरे के दिन ऑफ़ रहेगा और इस दिन फ़िल्म का कलेक्शन और अच्छा हो सकता है। लेकिन ऋतिक रोशन की फ़िल्म vikram vedha के लिए सफ़र इतना आसान नहीं रहेगा, क्योंकि box office पर साउथ की मणिरत्नम की फ़िल्म पोन्नियिन सेल्वन पार्ट वन के साथ कलेश होगा और इन दोनों फ़िल्मों को लेकर box office पर ज़बरदस्त टक्कर हो सकती है, जिसका असर vikram vedha के box office कलेक्शन पर भी होगा। बात करें पीएस वन की तो इसके अंदर ऐश्वर्या राय बच्चन लीड रोल में नज़र आएगी। ये एक पीरियड फ़िल्म है, जिससे लंबे समय के बाद ऐश्वर्या राय बड़े पर्दे पर वापसी कर रही है। खैर दोस्तों, अगर आप लोगों ने vikram vedha को देख लिया तो कमेंट बॉक्स में बताओ कि आपको ये फ़िल्म कैसी लगी है।